अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel JK information update. कैसे हो आप सब गाइस? आज का वीडियो होने वाला है Job Update रिलेटेड। तो कुछ प्राइवेट कंपनीज़ है जिनकी तरफ से कुछ वैकेंट पोस्ट्स निकाली गई है, तो इस वीडियो को आप अच्छे से एंड तक देखना। मैं आपको बताता हूँ डिटेल में कि कौन कौन से प्राइवेट कंपनी है जहाँ पे आपको जॉब मिलने वाली है और कितने सारे पोस्ट्स हैं, एलिजिबिलिटी क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाले हैं, सारा कुछ हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो इस वीडियो को जितना हो सके एंड तक देखना और वीडियो को शेयर ज़रूर करना ताकि आपके जो फ्रेंड्स हैं उनको भी हेल्प पहुँचे आपकी वजह से। और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन को भी ऑल रखना। और अगर आप लोगों ने हमारा watsapp ग्रुप अभी तक ज्वाइन नहीं किया, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, वहाँ से आप हमारा watsapp ग्रुप ज्वाइन कीजिए तो ये नोटिफिकेशन आपको वहीं पे देखने को मिलेगी। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर करना और कमेंट ज़रूर करना, जिसको भी कोई क्वेरी हो वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बोला करे, कमेंट ज़रूर करना और लाइक ज़रूर करना। तो गाइज़ पहली जो यहाँ पे जॉब वैकेंसीज है ये है kashmir ट्रैवल एजेंसी की तरफ से। एक kashmir ट्रैवल एजेंसी है श्रीनगर में, तो उनकी तरफ से कुछ वैकेंट पोस्ट्स निकाले गए हैं जहाँ पे आपको तीन वैकेंट पोस्ट्स इनके पास है। एक यहाँ पे ट्रेवल कंसल्टेंट की पोस्ट इनको चाहिए जिसके लिए फीमेल अप्लाई कर सकते हैं, खाली फीमेल अप्लाई कर सकते हैं ट्रेवल कंसल्टेंट पोस्ट के लिए। और उसके बाद रिजर्वेशन पोस्ट के लिए मैनेजर, जिसके लिए फीमेल दो अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि फाइव पोस्ट्स आपको देखने को मिलेंगे kashmir ट्रैवल एजेंसी में, जिसके लिए ट्रेवल कंसल्टेंट पोस्ट्स और रिजर्वेशन पोस्ट खाली फीमेल इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आपके लिए इसके पास, इसके लिए आपके पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, have experience in the field of related आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए और स्पीकिंग आपकी होनी चाहिए, English fluent English, great communication skill होना चाहिए और बैचलर्स डिग्री होना चाहिए इसके लिए, तो आप एलिजिबल हो। आपको अपना सीवी इनको सेंड करना है, इनकी मेल आईडी यहाँ पे दी हुई है, तो इस पर आपको अपना सीवी सेंड करना है इनको, तो आप वो वहाँ पे चेक कर सकते हैं और आपकी आप इनके साथ कंटेक्ट भी कर सकते हो, या इनका नंबर दिया हुआ है यहाँ पे। इनका जो ऑफिशियल लोकेशन है बुचपुरा लोन कॉम्प्लेक्स मैन चौक बीओ खानियार श्रीनगर, ये इनका ऑफिशियल एड्रेस है। इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए तो आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जा सकते हो। तो ये थी आज की job update Kashmir travel agency की तरफ से। और एक जॉब वीडियो लेके आया हूँ जो कि है, यहाँ पे देख सकते हो गाइज, वेट ए सेकेंड। तो और एक Job Update है जो कि आई है हैप्पी होम इंटीरियर की तरफ से। हैप्पी होम इंटीरियर जो है श्रीनगर में, तो उनकी तरफ से कुछ वैकेंट पोस्ट्स निकाली गई है मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव की पोस्ट्स के लिए। अगर कोई अप्लाई करना चाहता है हैप्पी होम इंटीरियर कंपनी में, तो इनके इनको दो पोस्ट चाहिए, male and female marketing executive के लिए। तो अगर आप में से किसी को मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव आती है, किसी को एक्सपीरियंस है इस रिलेटेड, तो इन पोस्ट्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, जिसके लिए मेल भी अप्लाई आप कर सकते हैं और फीमेल भी अप्लाई कर सकते हैं। टोटल पोस्ट जो है दो पोस्ट आपको देखने को मिलेंगे। इनका जो कंपनी का नाम है हैप्पी होम इंटीरियर, तो इनको कांटेक्ट कर सकते हो आप, या यहाँ पे इनका नंबर दिया हुआ है, ऑफिशियल इनका नंबर है, तो आप इनके साथ कांटेक्ट भी कर सकते हो। इनका जो ऑफिशियल एड्रेस है बागी मेहताब श्रीनगर में इनका ऑफिशियल एड्रेस है हैप्पी होम इंटीरियर का, तो वहाँ पे आप जा सकते हो उनके ऑफिस में, या आप इनको कॉल भी कर सकते हो। इनको चाहिए मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव की दो पोस्ट जिसके लिए मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। तो आज के ये जो जॉब अपडेट्स थे private job updates, I hope आपको ये Job Update जो है पसंद आई होगी। तो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, ताकि जो आपको आगे आने वाले वीडियोस मिलेंगे वो भी आपको जॉब रिलेटेड रिलेटेड ही मिल जाएंगे। तो बाकी मिलते हैं किसी और लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।